जैस रिकाल वहरो, मैं आलोक तारा मड़ी हूँ आज मैं आप सब के सामने अपने कुछ अनभो बताना चाहता हूँ गुर्दे उसे में कैसे जुड़ा हूँ तो ये बात है दस साल पहले की लगबग 2012-2013 की बात है उसमें मैं जौब करता था तो पहले तो मैं बहुत materialistic लाइफ जीता था मुझे अध्यात के बारे में बहुत ज़्यादा ग्यान भी नहीं था अचानक से मुझे प्यास जगने लगी कि जानू कि अध्यात में है क्या मेरे अंदर प्यास उठने लगी इस और को जानने की इस और को समझने की हमेशा मेरे अंदर एक तड़प सी बनी रहती थी कि कैसे मैं अपने आपको जान पाऊं कैसे मैं इस और के सानिद में रह पाऊं तो मैं खुझ से ही प्रयास किया करता था और जब मैं अपने कमरे में होता तो मैं कमरे बंद कर लेता था अपने लगभग एक एक हपते में किसी से मिलता जुलता नहीं था अपनी तरफ से जितना भी प्रयास हो सकता था मैं पूरा प्रयास करता था क्योंकि उस समय मेरे कोई गुरू नहीं थे तो अपने से जितना प्रयास हो सकता था मैं करता था एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी हिम्मत जवाब दे गई, तो मैं उस दिन बहुत रोया, बहुत रोया, इतना रोया कि मैं रोते रोते जो है, मेरे भीतर से ये तड़ा पुठ रही थी, कि हे प्रभू, हे भूले नात, या तो आप स्वयम आ जाए, या तो अपने ही तरह किसी गुर रहा था बिल्कुल भी, तो रोते-रोते कब मैं सो गया, कुछ पता भी नहीं चला, और उसी के लगबग एक हफते के बाद, गुरु जी से ही सिधे मुलाकात हुई, बात हुई उनसे, तो उस समय हरिद्वार में एक सिविर लग रहा था, तो गुरु जी ने बताया कि आए, यह वहीं पर मिलते हैं, सिविर में, उस समय सिविर में पहुचने के लिए, मेरे पास पैसे भी नहीं थे परयाप, तो गुरु जी ने कहा, पैसे जिनता मत करो, तुम आ जाओ बस, तो मैं वहां पहुचा, और जब मुह वहां पहुचा, मैं देखा गुरु जी को, तो भी मुझे देखते ही रहे गए, बस उसी आशो के माध्यम से जो है, गुरु जी भी समझ गए और हम भी समझ गए, कि यहाँ जो नाता है, वो जनमों जनमों का नाता है, और पहली बार गुरु जीसे मिलने के बाद ही, जो है, हमने उनको अपना गुरु मान लिया, और वो बहुत परिश्चा होने के बाद बहुत संमे बाद मेरी जाके दिछा होई. दिछा होने के बाद गुरु जी के माद्टर्म से जो भी साधना प्रद्दान की गई थी जो मैं अपना दिरंतर करता रहता थम. और उसकी मार्दम से बहुत सारे अनुभो भी मुझे मिले तो समय बीता गया और स्रीकाल भहरो आस्रम का निर्माड हुआ वहां भी मैं रहने लगा और यहां मैं निरंतर सेवा करता रहता था गुरु जी की सेवा करता रहता था, असरम की देखबाल करता रहता था एक दिन ऐसे ही गुरु जी बुलाए मुझे और बुलाने के बाद बोले कि बताओ कौन सी साधना करना चाहते हो मेरा जवाब था गुरु जी मुझे नहीं पता कि मुझे कौन सी साथना करनी चाहिए आप ही मुझे बताएं गुरु जी ने पता नहीं किस करुणा वस मुझे ऐसी चीज़ दी कि जिसकी कलपना भी नहीं कर सकते हैं लोग अब मैं तो उसके काबिल भी नहीं था तो गुरु जी ने मुझे ऐसी सकती प्रदान की जो सिव जी की जटाओं में रहती है जिसका नाम पिनाकी है और उसके माद्यम से मुझे भूत, भविश, वरतमान ये सब देखने की दृष्टी मिली और उसके माद्यम से मैंने अपना पूर जनम भी देखा पूर जनम जब देखा तो पता चला कि गुरु जी के साथ तो जनमों जनमों कनाता है पहले भी उनके साथ उनके सानिद में रहके साधना कर चुका हूँ तो इस तरीके से कई जनम उनके साथ में रहा हूँ एक बार ऐसे ही गुरुजी कुछ साधना दिये थे करने के लिए और मैं दो तीन दिन किया, एक दिन नहीं कर पाया किसी करना बस से और मैं सो गया, रात का समय था लगबग दो ढ़ाई बज रहे होंगे या तीन बज रहे होंगे, एक जैट समय नहीं मरलूम, ऐसा लगा जैसे कोई मेरे गाल पे बहुत तेज से थपड मारा, और इतना तेज थपड पड़ा था, मैं उठा मेरे तुरंत आख खुल गई, जब आख खुली तो मैंने देखा कि सामने तो कोई है नहीं, लेकिन जो है दर्द हो रहा था, थपड इतना तेज पड़ा था, फिर जैसे यह हु एक बार मैं हवन कर रहा था, और हवन करते समय अचानक से मनलब मौसम एकदम साप था, और हवन करते समय अचानक से चारो तरफ एकदम धुन दचा गई, ऐसा लग रहा था कि जैसे कुछ हो रहा है, अद्भुद घटना जैसे कुछ हो रही हूँ, और फिर एक बहुत भ्या कर आवाज आई तो सुनके थोड़ा सा खबराया लेकिन फिर मैं अपना जो हवन है वो करता रहा और फिर दस मिट बाद देख रहा हूं कि जितना धुन्द था जितनी कोहरा था वो सब जड़ छट गया साफ हो गया तो मुझे लग रहा था कि उस समय कोई अद्बूस सकती वह है लग बग तो तीन बज़े मैं सो जाता था तो उस दिन हुआ ऐसा कि ऐसा लगा जैसे मेरा कोई कंबल सामने से खीच रहा हूं तो जब कंबल खीचा जा रहा था तुरंट अच्छा मेरी यह आदत है कि जैसे भी थोड़ी सी हल चल होती है मेरी नीन फुल जाती है मैं चक खल लगाया है अथृसर अ तुरंट तुटके देख रहा हूं कोई है यह नहीं और कंबल मेरा जो है फूड़ा खुल गया था मैंने सॉचा झ्टीक और को यह होगा मैं फिर मैं सो गया ऑ फिरमय मैं सो गया फिर मैं कंबल लिपत के एकड़ा फीर से वैसी जिसी में सुरा थ और चार उतरब गूप पंदेरा उसकी हलकी परचाई से दिख रही थी और मैं हाथ पर हिलाने का प्रयास कर रहा था लेकिन हिला नहीं पा रहा था तो बाद में गुड़ी से मैंने उसकी चर्चा की तो उन्होंने बताया कि जो तुम साधना कर रहे हो उसी साधना के अनभव ह है वो सकती तुमसे प्रसंद है और वो सकती तुमसे कुछ बात करने आई थी तुमसे मिलने आई थी तुम्हें परकने आई थी परक के चली गई तो इस तरीके के बहुत सारी अद्बुत गटनाएं मेरे साथ जो है हुई है और गुरु जी की ही ऐसी कृपा है गुरु जी तो हमारे भगवान है, उनको हमेशा मैंने अपना भगवान माना है, क्योंकि भगवान से मिलाने वाले तो वही हैं, भगवान के बारे में समझाने वाले वही हैं, तो मेरे लिए सबसे पहले भगवान तो वही हूँ, गुरु की आज्या के बिना कुछ भी नहीं करता हूँ, गुरु जो कहते हैं उसका साच्छा रेक्डम पालन करता हूँ, और आश्रम में रहते अपनी साधना भी करता हूँ, और गुरु जी की किरपा से मेरी इंकम का अच भी बढ़ रहा हूँ, और संसारिक दिष्ट कोल से भी किसी चीज की कमी नहीं है, तो गुरु जी ऐसे धीरे धीरे सभी को आगे बढ़ाते रहते हैं, हमारे आश्रम में निरंतर हवन होता है, निरंतर आर्ती होती है, फुजा पाठ होता रहता है, आश्रम में इतनी साधना करते समय कुछ सक्तियां इसे सामने आके दर्सन दी है, एक बार तो कोई एक आत्मा टहल लए थी, गुरो रह थी, अपने पच्चे को साथ लेकर टहल लए थी, वो देखी, मुझे साधना करते हुए तो वहीं आके रुग गई, फिर मैं देखा और कुछ कहा नहीं, म मुझे से बहुत सारे अनभव हुए हैं मुझे इस आस्रम में रहते हुए, गुरू जी के सानिद में साधना करते हुए, और उनकी किरपादिष्ट्य ऐसी बनी है, कि उनके सानिद में रहते हुए धीरे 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 हम सब निरनतर आगे बढ़ते जा रहे हैं, और किसी को सानिद में आप इतनी आसानी से जा नहीं सकते हैं गुरु जी जरूरत पढ़ने पर दाठते भी हैं जरूरत पढ़ने पर प्रेम भी करते हैं और उनका प्रेम असीम है गुरु और सिस का जो प्रेम है उसको बया नहीं किया जा सकता है इतना असीम प्रेम है गुरु जी मेरे सबसे ज़ादा इस संसार में मानता हूं तो अपने गुरुझी को ही मानता हूं क्योंकि उन्हें के देन है आज जो कुछ भी हूं मैं और उनकी किरपा से ही मैं निरंटर साधना की दिष्ट से अध्यात्मिक दिष्ट से और संसारिक दिष्ट कोड़ से आगे बढ़ता जा रहा हूँ तो यह मेरा परिचे था और यह मेरी अध्यात्मिकी आतरा थी जो आपके समझ हमने रखी हो सकता है आपको इससे पुछ सीख मिले धन्यवाद जैस्रीकाल देर झाल